जी मेरे प्यारे दोस्तों, आप सभी लोगों का engineers adda247 में मैं प्रमोद अग्रहरी स्वागत करता हूं। I hope काफ़ी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपने पढ़ाई पे एकदम फोकस्ड होंगे, क्योंकि आपका एग्जाम बस आ ही चुका है। एग्जाम का मेला जैसे अभी त्यौहार का, जब अभी आपके त्यौहार इतने इतना बड़ा त्यौहार आया था ना, तो उसी त्यौहार के अंतर्गत इसको भी आप एक त्यौहार मानिए। आप सबको पता है कि आपके तीन एग्जाम बैक टू बैक हैं। पहले आप छः को मिली एम पी पी बी में, JE में, जहाँ ह्यूज नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं, करीब तीन हज़ार के करीब। इसके बाद डीआरडीओ मिलिए और फिर इसके बाद कहाँ मिलेंगे हम और आप, इसके बाद मिलेंगे एसएससी में। और एसएससी में सबको पता है आपको ह्यूज नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं। तो यार जी जान से एकदम लग जाओ यार, जितनी मेहनत से तैयारी करना चाह रहे हो, मतलब आपका एक मिनट भी नहीं बर्बाद होना चाहिए किसी भी केस में। और अगर आपका कोई दोस्त आता है डेली बार बार आपके यहाँ परेशान करता है, बस एक काम करिए, उससे कह दीजिए करते हैं दस हज़ार रुपये भेज दो यार, मैं दे दूंगा दो तीन महीने बाद, आपके रूम पे दोबारा आएगा नहीं। क्योंकि बहुत ऐसे बच्चे हैं जो बताते हैं ये है कि अरे सर क्या करें, दोस्त आ बैठ जाते हैं रूम पे। तो उनका एक सबसे बढ़िया सोल्यूशन है, आपसे जिनके दोस्ती थोड़ा दूर रहना, दोस्ती तोड़नी भी नहीं है और दोस्ती दूर से भी रखनी है, तो उनसे बस आप एक काम करिए, उनसे कुछ पैसा मांग लीजिए। आप दस बीस हज़ार रुपये कहिए, पचास हज़ार रुपये दे दीजिए यार, गाँव जाना है घूमने, समझ गया ना, तुमसे दोबारा कभी डिस्टर्ब नहीं करेंगे। तो इतनी समय तो आपको ना, आपका एक एक मिनट का लेखा जोखा होना चाहिए आपके पास कि मैं अपना एक मिनट कहाँ बर्बाद करता हूँ। क्योंकि अगर अभी आपने एक मिनट भी अपना बर्बाद कर दिया ना मेरे दोस्त, तो बाद में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगी। आप खुद सोचिए वो दिन कितना आपके लिए प्रॉब्लम क्रिएट करेगा जब आपको ये फाइनली पता चलेगा कि आपका सिलेक्शन एक नंबर से रुक गया है, दशमलव दो पाँच नंबर से रुक गया है। तो आपको क्या लगेगा कि अगर यार ये भी पढ़ लिया होता तो क्या होता, समझ गए ना। इस वजह से मैं आपको अभी एकदम चीज़ें क्लियर कर दे रहा हूँ कि टाइम नहीं आपको बर्बाद करना यार मेरे दोस्त, बस किस पे फोकस्ड रहना, बस अपने पढ़ाई पे फोकस्ड रहना। हाँ, तो आपको लिए ना एक छोटा सा मोटिवेशनल कोट है, वो कोट क्या कहता है ये बता दीजिए सर। वो कोट ये कहता है कि वो कोट ये कहता है, जिसने कभी गलती नहीं की उसने कभी कुछ नया करने की कोशिश नहीं की। आइंस्टीन साहब ने बोला है कि जिसने कभी कुछ गलती नहीं की, क्या जिसने कभी गलती नहीं की उसने कभी भी कुछ नया करने की कोशिश नहीं की। सिंपल सी बात है, अगर आप कोई भी चीज़ नया करेंगे ना यार तो गलती तो होनी ही होनी है। अगर कोई भी चीज़ अगर आप नया करोगे तो गलती तो होनी होनी है। और हाँ देखिए, यहाँ पर मैं आपको डे वन में क्या बीएमसी का पूरा चैप्टर फर्स्ट पार्ट वन पार्ट टू दोनों कवर करवा दिया हूँ। और यहाँ पर एस्टिमेशन कॉस्टिंग एंड एनालिसिस ये भी आज का कवर हो गया। और आज आपका क्या है, highway and railway engineering, highway and railway engineering, ठीक ना, हाईवे और रेलवे इंजीनियरिंग है। और आप लोग ना एकदम शांति से वीडियो पूरे देख लीजिएगा, और अगर आपको पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा, अपने दोस्तों तक शेयर करिएगा, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को हमारी वीडियो के बारे में पता चल सके और वो अपने मतलब वो भी जुड़ सके, उनको भी कुछ फ़ायदा हो सके। और इसके बाद क्या है, फिर से फ्राइडे से फ्राइडे और सैटरडे आपका क्या चलने वाला है, थर्सडे सॉरी सॉरी फ्राइडे और सैटरडे आपका क्या इन्वायरमेंट चलने वाली है। तो एकदम तैयार रहिए यार अग्नि परीक्षा में, और ये अग्नि परीक्षा ही है आपके लिए, इसलिए अग्नि परीक्षा बोली जाती है क्योंकि पता है क्या है, वैकेंसी बहुत ह्यूज नंबर में यार, कम से कम सात हज़ार वैकेंसी है टोटल। अभी एक मंथ के अंदर सात सेवन थाउजेंड वैकेंसी आपके लिए बहुत मायने रखता है, बहुत कुछ आपका डिसाइड कर देता है। चलिए अगले पॉइंट में, अगला पॉइंट ये है, चलिए यहाँ से आप आंसर बताना स्टार्ट कर दीजिए कि क्या होगा इसका आंसर। मैं यहाँ पर आपको साइड हुआ जा रहा हूँ और यहाँ पर अगर मैं टाइमर भी लगाना चाहूँ तो मैं टाइमर भी लगा सकता हूँ, तीस सेकंड का स्टॉप वॉच, ये टाइमर होगा आपका। आप इसका आंसर जब तक बताइए, इसका आंसर आप लोग बताइए, इसका आंसर सबको पता होगा, आई होप सबको पता होगा। थर्टी सेकेंड का आपका हर क्वेश्चन में आप टाइम मिलेगा। क्या बोल रहा हूँ, which of the following is the which of the following is the correct expression for the versine H, correct expression for the versine H. सबको पता है H equal to L square by eight R K, सबको पता है वर्साइन क्या होगा, H equal to L square by eight R K होगा, ठीक ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में है, नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से इसका टाइमर आप बताइए, इसका टाइम बताइए कितना होगा, बताइए इसका थर्टी सेकेंड सॉरी इसका टाइम, इसका आपको करना है कितना आंसर आएगा। और आप ऐसे ही टाइमर लगा के आप कर, किया करिए। What what is the curve resistance for fifty ton train on busy track on four degree curve, four degree curve के लिए आपको बताना है। शायद आपका टाइम।
हो चुका, ठीक है ना, आपका टाइम हो चुका। तो यहाँ पर क्या था आपका, फिर से बता देता हूँ। What is the curve resistance to the 50 ton of the train on a busy track on the 4 degree curve. यहाँ पर मैंने आपको बता दिया है कि यहाँ पर तीन जीरो इंटू फोर इंटू कितना बिजी ट्रैक के लिए कितना लोड लगा रहे हो, 50 टन लगा रहे हो, कितने डिग्री कर्व पे लगा रहे हो, 4 डिग्री कर्व पे लगा रहे हो, इसका सबका मल्टीप्लाई कर दीजिए। और जहां पर यहाँ पर पॉइंट का मैटर ना होना यार, डायरेक्टली मल्टीप्लाई करना सीख लीजिए। पाँच चौक बीस चौक अस्सी, मतलब एट वाला आंसर कहीं है क्या, ये वाला आंसर है। आगे कुछ करना ही नहीं है, समझ गए ना, आगे कुछ भी आपको करना ही नहीं है। अभी मेरी जैसे टेंडेंसी होती है कि स्टार्टिंग थोड़ा लो लेवल से क्वेश्चन लेके आना, फिर इनके हाई लेवल तक क्वेश्चन लेके जाना। ओके, चलिए यहाँ पर मैं ये सोच रहा था कि आपका एक भी दिन एक भी टाइम आपका बर्बाद ना हो, <clears throat> इस वजह से चलिए आपके लिए थर्टी सेकंड का टाइम है, थर्टी सेकंड में आपको इसको आंसर बताना है क्या होगा। और ये ऐसे क्वेश्चन हैं जो आपके एग्जाम में रैंडमली पूछ लिए जाते हैं और इतने आसान क्वेश्चन होते हैं कि जो बच्चे नहीं किए होते ना वो छूट जाते हैं, और वही टॉपर लड़के से जो आप देखते होंगे दस पाँच नंबर पीछे रह जाते हैं। हो गया टाइम। ये क्या कह रहा कि what is the value of the, what is the value of the steepest gradient, what is the, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है यार, अगर इसके आप नाम नहीं, कॉमन सेंस नहीं इसमें लगाएंगे ना तो मुझे ऐसा लगता है कि आप क्वेश्चन नहीं सॉल्व कर पाएंगे। To the provided on two degree करो, कितना टू डिग्री करो फॉर द बीजी लाइन के लिए, ब्रॉड गेज लाइन के लिए, हैविंग द रूलिंग ग्रेडियंट। आपको पता है रूलिंग ग्रेडियंट के लिए स्टीप, रूलिंग ग्रेडियंट के लिए स्टीपेस्ट ग्रेडियंट कितना होता है, वन बाई टू हंड्रेड होता है, वन बाई टू हंड्रेड होता है। और <clears throat> तो टू डिग्री है तो किसके लिए, बीजी करो के लिए point zero zero four into two degree, तो कितना हो जाएगा पॉइंट जीरो एट, कितना हो जाएगा आपका, कितना हो जाएगा ये, अरे एक जीरो ज्यादा लिख गया है क्या, point zero four into two degree कितना हो जाएगा, पॉइंट जीरो एट आ जाएगा, ठीक ना। अब ये चीज आपको याद होनी चाहिए कितना, कि वन इन टू हंड्रेड होगा, तो वन इन टू हंड्रेड को आप काहे में कन्वर्ट कर लीजिए, इसको भी आप परसेंटेज में कन्वर्ट कर लीजिए, तो आप या तो इसको ऐसे ही रखे रहने दीजिए, ये आप पे डिपेंड करता है। One by two hundred minus point zero eight by hundred by eight into hundred, इसको और भी बढ़िया से कर सकते हैं। कैसे, ऊपर नीचे टू टू का मल्टीप्लाई कर देंगे तो ऊपर आपका माइनस पे आ जाएगा, नीचे आपका टू हंड्रेड ही रहेगा, किसी में टू हंड्रेड है ही नहीं, कोई बात नहीं। इसको आप क्या करेंगे, one minus point one minus इसमें क्या करेंगे आप, इसमें क्या करेंगे सर, इसका आप मल्टीप्लाई कर दीजिए तो पॉइंट वन सिक्स आ जाएगा। जब वन वन सिक्स आ जाएगा तो point eight four by two hundred आ जाएगा। और इसमें से आप ये भी कर सकते हैं कि इसको आप यहाँ डिवाइड कर दीजिए और आंसर बताइए मुझे कितना आएगा। इसको डिवाइड कर दीजिए और आंसर बताइए कितना आएगा। अगर मैं कॉमन सेंस से अगर इसको बताया जाए तो दो से कट किया जाए फोर्टी टू, तो वन बाई फोर्टी टू अगर इसको आप डिवाइड करिए वन बाई फोर्टी टू तो वन बाई फोर्टी टू दो सौ अड़तीस है क्या आपका ये पार्ट आ गया। ऐसे क्वेश्चन के लिए थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा, समझ गए ना। लेकिन हाँ, ये सारे क्वेश्चन पता कब करने हैं आपके, थर्ड फेज में करने हैं। कौन से फेज? पहले आप जब पेपर देते हैं ना तो पहले एक फेज में आप वैसे रैंडमली वाले क्वेश्चन देख लीजिए जो देखते ही हो जाएं। और कभी भी इस तरह से मत करिएगा कि आपने क्वेश्चन देखा ये क्यों नहीं आ रहा, ये वाला क्वेश्चन आना चाहिए। वहां पर भाई आर्गूमेंट नहीं करने आपको, समझ गए ना। वहां पर अगर आपको आ रहा तो बहुत अच्छा है, नहीं आ रहा तो तुरंत स्किप करिए, आगे बढ़िए, छोड़िए उस क्वेश्चन को। कुछ बच्चे होते हैं यार मुझसे क्वेश्चन नहीं बना उसके पीछे बीस मिनट, अरे बीस मिनट नहीं, तुमने अपना करियर बर्बाद कर लिया है। ये अकड़ूपन वाला जो आपका नाटक है ना, इसको आप थोड़ा सा डाउन करना है। <clears throat> चलिए अगले क्वेश्चन मूव करता हूं मैं। अगला क्वेश्चन क्या है, रूलिंग एडियंट के लिए सेम वन इन वन फिफ्टी है एंड द फोर डिग्री करो आल्सो, तो सेम वाला सेम सेम प्रॉब्लम होगी। अब इसको क्या है, देखिए इसको करवाने का मतलब यह है कि आप इसको अब एग्जाम में इसको आप डायरेक्टली करना है। मल्टीप्लाई हंड्रेड, या आप क्या करेंगे यहाँ पर हंड्रेड मल्टीप्लाई कर देंगे, माइनस का फोर डिग्री है point zero four into four degree, बस इसको आप सॉल्व कर लेना है। आपको इसको क्या कर लेना है, आपको सॉल्व कर लेना है, <clears throat> बाई हंड्रेड कर दीजिए, इसको आप कर लीजिए सॉल्व, हो गया हंड्रेड या ten by fifteen minus one six by hundred, बस इसको आप सॉल्व कर लीजिए जैसे भी आपको सॉल्व करना है, आपका आंसर आ जाएगा। कुछ करना नहीं, क्या है, कुछ करना ही नहीं है आपको। तो यहाँ पर जो भी आंसर आया आप चेक कर लीजिएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन मूव करता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको टाइम देता हूँ मैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको टाइम आपका स्टार्ट होता है, चलिए थर्टी सेकंड तक आपका टाइम अब स्टार्ट होता है, आप इसका आंसर बताएंगे क्या होगा। आज मैंने पहले रेलवे से ही क्वेश्चन लेकर आया था, काहे से पहले रेलवे से ही क्वेश्चन लेकर आया था, और चलिए आपका टाइम अप हो गया। क्या कह रहा है, फोर डिग्री कर्व के लिए, क्या फोर डिग्री कर्व के लिए ब्रॉड गेज कितना हो जाएगा? ब्रॉड गेज के लिए point zero four into four, कहीं पर सिक्सटीन दिया गया है क्या ये? अब यही जगह ब्रॉड, ये मेरे, मुझे तो पता था क्वेश्चन आप कर लेंगे, लेकिन मुझे पता था इसके साथ मैं तीन क्वेश्चन आपको करवा दूंगा। ब्रॉड गेज के लिए कितना होगा, point zero four, broad gauge, metre gauge, narrow gauge, ठीक ना, point zero three, zero point zero two, ये आपका हो जाएगा। इसी जगह अगर और तो कोई ऑप्शन दिया नहीं, बिल्कुल दिया गया नहीं दिया गया है बिल्कुल। और यहाँ पर आपका ब्रॉड गेज के लिए पॉइंट फोर का हो जाएगा था, मीटर गेज के लिए फोर का मल्टीप्लाई करते, इसके लिए यहाँ फोर का मल्टीप्लाई कर देते। तो याद रखिएगा यहाँ पर तो आपका सिक्सटीन आंसर हो गया, बाकी ऐसे भी आंसर आपके आ जाते। चलो टाइमर स्टार्ट हो जाओ। चलिए बताइए इसका आंसर क्या होगा। इसका answer, which of the following type of transition curve is mostly use in Indian railway. इसका आंसर क्या होगा, मोस्टली क्या यूज करता है? Which of the following type of transition curve is mostly use in Indian railway. Indian railway mostly क्या यूज करता है? देखिए आइलर तो कहीं आप पढ़े ना होंगे, ये तो ये भी आप नहीं, ये तो आपका हाईवे के लिए है और हमारे इंडिया में यूज भी नहीं होता। क्यूबिक पैराबोला, क्यूबिक पैराबोला, ठीक है ना, क्यूबिक पैराबोला होगा नहीं, यहाँ पर क्यूबिक स्पाइरल होगा। क्या होगा? क्यूबिक स्पाइरल होगा। और आपका स्पाइरल की अगर मैं बात करूं, स्पाइरल आप काहे के लिए यूज करते हैं? ट्रू स्पाइरल जिसको आप बोलते हैं, तो मेरे दोस्त ट्रू स्पाइरल आपका हाईवे के लिए यूज होता है। कहाँ के लिए? हाईवे के लिए। ट्रू स्पाइरल काहे के लिए यूज होता है? हाईवे के लिए यूज होता है। चलिए अगले क्वेश्चन मूव करता हूँ, इसका आप टाइमर लगा देते हैं, इसका आप स्टार्ट करिए। चलिए इसका आप बताइए, the percentage of a time in a year during which of the cross wind component remains within the limit is known as. Component remains within the limit is, इसका आंसर क्या होगा बताइए। शायद टाइम अप हो गया, इससे इससे कम ही टाइम देना चाहिए इसका। Head wind, cross wind, prevailing wind, नहीं, विंड कवरेज। क्या होगा यहाँ पर आपका आंसर? आपका आंसर यहाँ पर होगा विंड कवरेज होगा। क्या होगा आपका आंसर यहाँ पर? विंड कवरेज होगा, ठीक है ना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, ये इतना प्यारा क्वेश्चन है आपका कि आपका ये चपरासी से लेकर आईएएस तक, कहाँ से? चपरासी से लेकर आईएएस तक खूब पूछा जाता है। क्या है ये? चपरासी से लेकर आईएएस तक के क्वेश्चन में पूछा जाता है और हर बार स्टूडेंट कंफ्यूज करता है। और अगर एक बार ये बात जान लिए, बेसिक लेवल पे जान लिए ना आप, तो यकीनन मानिए कि ये आप कभी भी गलत नहीं कर सकते। चलिए आपका टाइम स्टार्ट होता है अब, बताइए।
The certain station the mean of the average temperature is 25 degree centigrade and mean of the maximum daily temperature is 40 degree centigrade. What is the airport temperature? What is the airport reference temperature? What is the airport reference temperature ART? ठीक है ना, आपका टाइम होता है अब फिनिश। चलिए इसमें करना क्या होता है, एक्चुअली मैं इसमें बता दूं क्या करना होता है। इसका जो आपका क्या निकालना है, एयरपोर्ट में निकालना क्या है आपको दोस्त, airport reference temperature ART। ART बराबर ये होता है T average plus T average, जो कम हो, जो कम होगा वही आपका एवरेज होगा। ये भी आपको लॉजिक बता दूं, यहाँ पर मैक्सिमम केसेस में 99 केसेस में जो कम होगा ना वही आपका क्या होगा, टी एवरेज होगा, ठीक है ना। यहाँ पर वन थर्ड, वन थर्ड अपान यहाँ पर क्या है, daily temperature, daily temperature minus T average, T average, ठीक है ना। यहाँ पर टी एवरेज कितना है, 25 है, प्लस वन बाई थ्री, डेली कितना बढ़ रहा, 40 माइनस ट्वेंटी फाइव, और जब ये आप कट यहाँ से देखेंगे 25 प्लस वन बाई थ्री, इन दोनों को माइनस करेंगे तो 15 आ जाएगा, ये आपका 5 हो जाएगा। कितना डिग्री हो गया आपका, 30 degree. Now answer will be 30 degree. यहाँ पर और एक आपको ट्रिक यहाँ बता देता हूँ, यहाँ पर एक ट्रिक डायरेक्टली वाली कौन सी है, देखिए ये तो आप ऐसे कॉमन जनरल फॉर्म में कर लिए, एग्जाम में आप ये सब आपके पास टाइम है, बिल्कुल टाइम नहीं है सर हमारे पास, तो फिर सर कैसे किया जाए, मैं आपको बताता हूँ कैसे करना है। जो कम हो उसको पहले लिख लीजिए, 25 प्लस इन दोनों को माइनस करके 3 का डिवाइड कर दीजिए, 15 आएगा, 5 आ गया, जोड़ दिया 30 आ गया। कितना सेकंड लगा होगा आप सचमुच बताइएगा, कितना सेकंड लगा होगा आपको? मुझे नहीं लगता कि आपको 5-10 सेकंड से ज़्यादा लगा होगा, ठीक है ना, 5 सेकंड भी नहीं लगा होगा। और 2-3 बार जहाँ प्रैक्टिस कर लिए तो अब जैसे इसको आप, मैं भी ऐसे मुझेबानी कर ही लेता हूँ कि 25 15 3 5 30 हो गया आंसर। चलिए अगला बता दीजिए, अगला क्या होगा ये बता दीजिए। द करेक्टेड, हाँ पहले आप बताइए, the corrected modulus of subgrade reaction for the standard diameter plate 6 kg per meter square, what will be the modulus of subgrade reaction of the soil when tested with a 30 centimeter diameter of the plate? कुछ है ही नहीं इस, इसमें, कुछ है ही नहीं, कुछ नहीं है सर, तो फिर दिए क्यों हैं आप? मैंने इसलिए क्वेश्चन आपको करवाने के लिए दिया हूं कि यहाँ से देखिए जो बच्चे इसको कर चुके होंगे उनके लिए तो प्रैक्टिस हो जाएगी, और जो नहीं किए होंगे उनके लिए नई सीख हो जाएगी कि सर ऐसे भी क्वेश्चन बन सकते हैं क्या। चलिए आपका टाइम अप हो गया। अब मैं आपको बताता हूँ कि इसका करना कैसे। पहले तो यहाँ पर आपको जानना है, ऐसे क्वेश्चन बहुत घातक होते हैं जो बगैर कुछ वैल्यू दिए आपसे बहुत कुछ पूछ लें।
सर कैसे देख लीजिए, स्टैंडर्ड दिया गया है, स्टैंडर्ड मीन्स क्या, K one A one equal to K two A two, okay, K one A one equal to K two A two. यहाँ पर कितना होगा, सिक्स इंटू सेवेंटी फाइव, ये आपका स्टैंडर्ड हो गया, ये आपका स्टैंडर्ड हो गया, के वन की वैल्यू ये हो गई, इक्वल टू यहाँ थर्टी सेंटीमीटर डायमीटर दिया था, थर्टी सेंटीमीटर इंटू के टू आपको निकालना था, छप्पन छः तीस, पंद्रह पचास पचहत्तर, फिफ्टीन कहीं गिवन है क्या ए पार्ट? बताओ कितने सेकंड लगा होगा ऐसे क्वेश्चन करने में, एक भी सेकंड नहीं लगना चाहिए आपको, समझ गए ना। आज कुछ प्रॉब्लम्स की वजह से यार आज मैं लाइव नहीं ले पा रहा हूँ, कहने को मतलब समझ रहे होंगे कुछ प्रॉब्लम्स की वजह से। तो मैं ये चाह रहा था कि आपका एक भी दिन एक भी मिनट न बर्बाद हो, इसीलिए मैंने इतने बेहतरीन लेवल के क्वेश्चन लेकर आए। आराम से आप करिए, कमेंट बॉक्स में आप जवाब दीजिए जो भी सही लगे आपको, और बाकी कल से तो आपका सब कुछ सही होगा ही। चलिए अगले क्वेश्चन में द सीबीआर, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन, और तुरंत ए पार्ट करके आगे बढ़ना है। क्या ए पार्ट करना है और आगे बढ़ना। सीबीआर रेशियो इज द क्या है, measure of the soil strength, method of soil identification, measure to indication the relative strength of paving material, measure the shear strength under the lateral lateral confinement. तो यहाँ पर क्या है, मुझे पता है और एग्जामिनर को भी ये बात पता है, लेकिन आपको ये बात नहीं पता है। क्या सर नहीं पता बात हमको कि सीबीआर मेथड ना सॉइल स्ट्रेंथ तो मेजर करती है, लेकिन यहाँ पर और कुछ दे रहा है कि रिलेटिव मेजर करती है, रिलेटिव स्ट्रेंथ मटेरियल मेजर करती है। देन भाई इन दोनों में देखा जाए तो हंड्रेड परसेंट तो ये सही है, ट्वेंटी परसेंट ये सही है। तो अभी के लिए मैं कौन सा सही मानूंगा, हंड्रेड परसेंट के साथ मैं जाऊंगा। तो यहाँ पर ये ऑप्शन क्या हो गया, गलत हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बता दीजिए क्या है। <clears throat> इनके लिए दस सेकंड से ज़्यादा नहीं देना चाहिए। कितना, टेन सेकेंड, फिफ्टीन सेकेंड, एक क्वेश्चन फिफ्टीन सेकेंड। चलिए बताना है आपको फिफ्टीन सेकेंड में, सोचना है, समझना है और बताना है आपको क्या होगा। In which one of the following grade of a highway is an emergency escape ramp provided. Emergency escape कब आप प्रोवाइड करवाएंगे, फिफ्टीन सेकेंड हो गया। अब भी आप बता दीजिए, फिफ्टीन सेकेंड फिर से आपको दे रहा हूं कि in which one of the following grades of a highway is an emergency escape ramp is provided. कितना हो जाएगा, यहाँ पर आपको बता दूं कितना होगा। <clears throat> देखिए वन इन टू हंड्रेड दे सकते हैं, जीरो ग्रेड दे सकते हैं, आप ग्रेड दे सकते हैं, लेकिन डाउन ग्रेड आप इमरजेंसी में देंगे। डाउन ग्रेड आप क्या देंगे, इमरजेंसी के समय में कौन सा देंगे आप, डाउन ग्रेड देंगे। डाउन ग्रेड कब देंगे आप, इमरजेंसी के समय देंगे। ये बता दीजिए क्या है, क्वेश्चन को पढ़िए और आंसर बताइए।
बस यहाँ पर अगर आपको थोड़ा सा बेसिक नॉलेज हुआ, क्या अगर यहाँ पर आपको थोड़ा बेसिक नॉलेज हुआ कि रोटरी इंटरसेक्शन में, रोटरी इंटरसेक्शन में वीविंग एंगल का कहीं यूज होता ही नहीं है, क्या वीविंग एंगल का कहीं यूज होता ही नहीं है, और जहाँ जहाँ फोर है, जहाँ जहाँ फोर है उसको तुरंत हटा दीजिए। अब बाकी सिंपल सी बात है, width of the weaving section भी होगा, लेंथ भी होगा, उसका प्रपोर्शन भी होगा, width of the carriage way entry भी होगा, then their answer will be B part. आपका आंसर क्या हो जाएगा, आपका बी पार्ट हो जाएगा। एग्जामिनर को पता है। अच्छा आपको ये पता होना एग्जामिनर ऐसे क्वेश्चन देता क्यों है, पता है आपको एग्जामिनर क्यों ऐसे क्वेश्चन देता, उसको पता है आप इसको पढ़ो और दो मिनट कम से कम वेस्ट करो। क्यों आप दो मिनट वेस्ट करो, जब दो मिनट आप यहाँ बर्बाद करोगे ना दोस्त, तो पता उससे फायदा क्या होगा उसका। अभी यही दो मिनट में आप तीन क्वेश्चन कर लिए होते, कितने दो मिनट में तीन क्वेश्चन कर लिए होते, और ये दो मिनट में एक क्वेश्चन किए, आप कितने क्वेश्चन सेलेक्ट कर गए, दो। और ऐसे ही अगर उसने दस क्वेश्चन दे दिया तो आपको पता है आप ट्वेंटी क्वेश्चन सेलेक्ट कर गए, आप कितने ट्वेंटी क्वेश्चन सेलेक्ट कर गए, ट्वेंटी क्वेश्चन आप लास्ट में टच ही नहीं कर पाए। इस ट्वेंटी क्वेश्चन में ये भी हो सकता था कि आपके उन्नीस सही हो जाए, और इतना तो सही होगा कि इसमें टेन क्वेश्चन तो सही हो ही सकते थे। जब टेन क्वेश्चन यहाँ जितना आपका रॉ मार्क आएगा वहाँ टेन मार्क्स और जुड़ जाएगा, तो you are selected यार। एक सौ बीस आ रहे थे, दस और आ जाएंगे, एक सौ तीस कंफर्म हो जाएगा। चलिए अगले पार्ट में चलते हैं, ये बता दीजिए। इसके लिए भी टाइमर स्टार्ट करते हैं फिफ्टीन सेकेंड का। ये सब मुझे बानी वाले आंसर हैं। हाँ, किसके लिए है, जिनको आता है, अदरवाइज तो आएंगे देखेंगे चले जाएंगे। क्या है, it was noted that, it was noted that on a section of road the free speed was 80 kmph and the jam density was 70 vpkm. The maximum flow in VPH that could be expected on this road is, क्या होगा यहाँ पर, time up. It was noted that की section of road the free speed was कितनी, फ्री स्पीड कितनी है 80 kmph, 80 है फ्री स्पीड, और जाम डेंसिटी आप कितनी है, तो मैक्सिमम फ्लो, क्यू मैक्सिमम, क्या क्यू मैक्सिमम कैसे निकालते हैं, Q maximum equal to V F into V J by four, V F into V J by four. यहाँ पर क्या करेंगे, एट्टी इंटू सेवेंटी बाई फोर, आठ सते छप्पन, चौदह चौक छप्पन, चौदह सौ कुछ आंसर दिया होगा। आपको ये वैदिक मैथ लगानी है, कौन सी, ये वैदिक मैथ लगानी, जो भी बच्चे होंगे और इंग्लिश मीडियम वाले होंगे तो नहीं लगा पाएंगे, बाकी आप जो है ना आपको वैदिक मैथ लगानी है। तो सर वैदिक मैथ होती क्या है, देखिए हमने जो पढ़ा है वो आप, जैसे हमने पढ़ा क्या, चौदह आठ सते छप्पन, आप इसको देखेंगे, आप मल्टीप्लाई करते रहिए, आप इतना होगा, और चौदह चौक छप्पन, Fourteen into four into fifty six, तो कितना आंसर हो गया? फोर्टीन। कितना आंसर आपका हो गया? ये आंसर हो गया। समझ गए आप लोग? बिल्कुल सर समझ गए। चलिए ये आंसर बता दीजिए, ये तो तुरंत आंसर होना चाहिए। It is the common practice to design a highway to accommodate the traffic volume corresponding to thirtieth hour, peak hour and ADT या 15 मिनट पीक पीरियड। देखिए 15 मिनट पीक पीरियड तो आप ऐसा तो कुछ बताया नहीं था, ठीक ना। एनुअल डेली ट्रैफिक या सॉरी ये है क्या है, ये एवरेज डेली ट्रैफिक है, एवरेज डेली ट्रैफिक है। पीक आवर भी मतलब एक ऐसा समय यहाँ पर पीक आवर भी नहीं आना चाहिए। थर्टीएथ हाईएस्ट आवरली वॉल्यूम ये आपका सही है। अच्छा मतलब कुछ बच्चों को ये नहीं समझ में आता है क्या कि थर्टीएथ हाईएस्ट आवरली वॉल्यूम क्या है। एक्चुअली मैं बता दूं कि अब जैसे रोड डिजाइन करना था, रोड आपको बनाना था, ओके, जैसे दिल्ली की रोड बनाना था, ओके, काहे की दिल्ली की रोड बनाना था। अब लेकिन ये पता चला कि साल में मतलब दो चार, जैसे अभी दिवाली थी, दिवाली में मतलब यहाँ दिल्ली मेला लगवा दिया गया, फ्री आओ ले जाओ, तो अब पता चलेगा यार पूरे भर भर के लोग आएंगे, एकदम पूरी रोड ट्रैफिक जाम है। और कल बता दिया गया कि दिल्ली कोई नहीं आएगा, कल मतलब एक बहुत तेज़ धूप थी, बहुत ज़्यादा फॉग है इस समय पे, तो कोई दिल्ली नहीं आए, तो रोड में दो लोग आए। अभी कितने आए थे? सौ लोग आए। तो अब आप बताओ रोड किसके हिसाब से बनाए हम, ये हंड्रेड लोग की वजह से कि टू लोग, ये टू पीपल आए हैं इसके वजह से कि हंड्रेड गाड़ियों की वजह से, किसके वजह से रोड बनाए? ना हम इसके वजह से डिजाइन कर सकते हैं, ना हम इसके वजह से डिजाइन कर सकते हैं। फिर से आईआरसी ने एक बढ़िया सा रूल बनाया कि आप एक काम करिए, पर डे का, दिल्ली का पर डे का मेजर कर लीजिए, कहाँ तक, तीन सौ पैंसठ दिन तक, एक साल का पूरा मेजर कर लीजिए। और इनको क्या करिए, इनको सबको डिक्रीजिंग ऑर्डर पर रख दीजिए, और जो थर्टीएथ नंबर पे आए, जो थर्टीएथ नंबर पे आए, जो थर्टीएथ नंबर पे आए उसको आप वैल्यू टेक ऑफ कर लीजिए, उसको आप वैल्यू ले लीजिए। इसके कहने का मतलब ये है कि इसके पहले 29 टाइम्स, इनको सबको डिक्रीजिंग ऑर्डर में लगाना, इसके कहने का मतलब ये है 29 टाइम्स यार, 29 टाइम्स क्या होगा, 29 टाइम्स यहाँ पर ट्रैफिक लगेगा, यहाँ पर 29 टाइम्स क्या होगा, ट्रैफिक लगेगा। ओके, यहाँ पर 29 टाइम्स ट्रैफिक लगेगा, केवल वन टाइम्स ऐसे होगा ना, केवल वन टाइम ऐसे होगा जब यहाँ पर ट्रैफिक नहीं लगेगा। और ये तो हमारे इंडिया में है कि केवल 29 टाइम्स ट्रैफिक लगने की परमिशन दिया जाता है, बट फॉरेन में अगर आप देखेंगे, अमेरिका वगैरह में, रसिया वगैरह में, तो वहाँ पर 10 टाइम्स। क्यों? क्योंकि वहाँ पॉपुलेशन बहुत कम है भाई, समझ गए। और यहाँ पर पूरे दिल्ली में अगर रोड को बहुत ज़्यादा बना दिया जाएगा ना मेरे दोस्त, तो पता है क्या होगा, दिल्ली में लोग रहेंगे ही नहीं, फिर कहाँ चले जाएंगे, कुछ इधर उधर चले जाएंगे। जैसे बहुत पॉपुलेशन वाली सिटी है, then their answer will be eight times. और कभी-कभी आपसे भी आंसर पूछा जा सकता है क्या कि आपके रोड पे आईआरसी कितने टाइम परमिशन देती है ट्रैफिक के लिए, then your answer will be 29 times. आपका आंसर कितना होगा, 29 टाइम्स होगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए ये क्या है, इसके लिए हम टाइमर लगा देता हूँ, आप इसका आंसर बताएंगे।
बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है ये वाला, आप करेंगे तो आपको समझ में आएगा। ये 15 सेकंड इसके लिए कम है, इसके लिए क्या है 15 सेकंड कम है। और ये वाला क्वेश्चन आपको लग रहा होगा कि सर ने इतना बड़ा क्वेश्चन लेके आए SSC JE के लिए, तो मैं ये बता देना चाहता हूँ आपको कि यार ये वाला क्वेश्चन आपके SSC JE में पूछा गया है, तो इसी से रिलेटेड मैं आपको बता रहा हूँ। समझ गया मेरे कहने का मतलब, ये सेम क्वेश्चन आपके SSC JE में पूछा गया है। तो calculate the safe stopping sight distance for the design speed of 60 kmph for the two way traffic. Question को उतने ही प्यार से पढ़ना है जितने प्यार से और भी चीजें देखना है, ठीक ना। A single lane road, the reaction time of a driver 2.5 second. आपका टाइम अप हो गया। चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं आपको बताया था यहाँ पर S S D equal to, S S D equal to, S S D equal to क्या पॉइंट टू सेवन, तब किसमें दिया मीटर के एम पी एच में, ठीक है, दो सौ अठहत्तर V B T R plus V square by two fifty four F की। देखिए यहाँ पर, और ऐसे क्वेश्चन ना, यही तो सबसे बड़ी बात है यार, यही तो आपको ये आपके दिमाग में होना चाहिए किसको पिक करना है किसको स्किप करना है, किसको पिक करना है किसको स्किप करना है। कहने को मतलब समझ गए ना, ये चीजें होनी चाहिए आपके दिमाग पे। बहुत ऐसी चीजें होती हैं जो आपकी लाइफ बना भी देती हैं, बहुत ऐसी लोग होते हैं जो आपकी लाइफ बिगाड़ भी देते हैं। वैसे ये भी क्वेश्चन है, हो सकता है कि लास्ट में इसको करें तो आपकी लाइफ बना दे अगर आपका एक नंबर से रुक रहा हो, और अगर आप बीच में कर देंगे तो हो सकता है आपकी लाइफ बर्बाद भी कर दे। वी बी कितना है आपका sixty K M P H and reaction time two point five second plus आपका सिक्सटी का स्क्वायर two point five four. F कितना आपका होगा, एफ आपका कितना होगा, एफ की वैल्यू यहाँ रख के, एफ की जो भी वैल्यू हो, अब आपको एफ की वैल्यू तो पता ही होगी यार, क्यों एफ की वैल्यू तो पता ही होगी यहाँ पर कितनी होगी, क्यों यहाँ पर एफ की वैल्यू पॉइंट थ्री फाइव से पॉइंट फोर जीरो लेते हैं, वो वैल्यू रख के इसको आप सॉल्व कर लीजिएगा, वो वैल्यू रखने के बाद यहाँ सॉल्व कर लीजिएगा और आंसर देख लीजिएगा। ओके, यहाँ मैं सॉल्व नहीं करवाऊंगा क्योंकि थोड़ा ज़्यादा टाइम लग जाएगा। रिजिडिटी फैक्टर से हर बार आपके एग्जाम में आता है, वो आपके प्यून से लेकर, प्यून तो कहना बहुत गंदा लगता है मुझे, चपरासी कहना बहुत अच्छा लगता है, चपरासी से लेकर आईएएस तक देखेंगे तो दिस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे गए। The value of rigidity factor for design purpose if the tyre pressure is greater than point seven megapascal, इस पॉइंट सेवन मेगापास्कल, क्या the value of rigidity factor for the design purpose if the tyre pressure is greater than point seven megapascal. ये सारा कुछ नहीं पढ़ना, ये ग्रेटर देन होगा तो लेस देन वाला आपका आंसर सही हो जाएगा, अगर ये ग्रेटर देन है तो आपका लेस देन वाला आंसर सही हो जाएगा, याद रख लेना। और कुछ भी नहीं याद करना, छोटा बड़ा कुछ भी नहीं याद करना, बस छोटा बड़ा याद करना है कि यहाँ ग्रेटर देन होगा तो यहाँ लेस देन होगा बस। और रिजिडिटी फैक्टर क्या होता है आप ये देख लीजिए, जितना भी हैवी ड्राइवर नहीं होगा भाई, हैवी लोडेड व्हीकल होगा उसका उतना ही बड़ा टायर होगा। ट्रक का देख लीजिए इतना बड़ा होगा, और आपके घर पे जो स्कूटी होती है उसका इत्तू सा, इत्तू सा होता है। ऐसा क्यों? क्योंकि यहाँ लोड ज़्यादा आएगा तो यहाँ कॉन्टैक्ट एरिया बढ़ाने के लिए। यहाँ पर देखिए कितना कॉन्टैक्ट एरिया है, यहाँ पर कितना कॉन्टैक्ट, सॉरी यहाँ पर इतना बड़ा कॉन्टैक्ट एरिया है, यहाँ पर बहुत छोटा सा कॉन्टैक्ट एरिया बचता है। तो जितना बड़ा लोड होगा उसका कॉन्टैक्ट एरिया उतना ही बड़ा होता जाएगा। यही बात बोला जा रहा है यहाँ पर, मतलब इसी कॉन्सेप्ट पे बेसिस, बेस पे है। Calculate the ratio of radius of relative stiffness, very good यार, for the concrete pavement, for the concrete pavement if the ratio of their thickness, if the ratio, मतलब ये भी SSC JE का ही क्वेश्चन है यार, ये भी क्या है आपका SSC JE का ही क्वेश्चन है, और कब का है? 2020 का है। अब आप बताइए ऐसे क्वेश्चन पूछने का क्या ही मतलब है, you know that, मतलब ऐसे क्वेश्चन क्यों पूछे जाते हैं, पहले आप बताइए इसका आंसर। चलिए बगैर टाइमर के ही बता दीजिए, बगैर टाइमर के ही ऐसे क्वेश्चन बता दीजिए आप। अभी मैं बताऊं इसमें अगर आप करेंगे ना तो एटलीस्ट दो मिनट तो लग ही जाएगा। क्या है, एटलीस्ट टू मिनट तो लग ही जाएगा। पहले आप ट्राई करिए, क्योंकि यहाँ पर एग्जाम आपका है, मेरा नहीं है। समझ गए कहने का मतलब यहाँ एग्जाम ना आपका है, पहले आप ट्राई करिए इसका आंसर कितना होगा। सॉल्व हो रहे हैं आपसे? नो डियर, सॉल्व हो रहे हैं, देख लेते हैं क्या है। E H cube twelve K one minus mu square की पावर वन बाई फोर, की power one by four, one by four. यहाँ पर यही के बारे में बात कर रहा था। Calculate the ratio of radius of relative stiffness L, L one बटे L two upon equal to H one by H two की पावर थ्री बाई फोर। बाकी ट्वेल्व देखिए के आपका कांस्टेंट है, ई आपका कांस्टेंट है, म्यू आपका कांस्टेंट है। अगर किसी भी एक मटेरियल के लिया जाएगा तो क्या होगा, ये आपका कांस्टेंट हो जाएगा। वेरी गुड सर, इसकी वैल्यू कितनी है 1.5, H one by H two, ये थिकनेस, हाँ, ratio of the thickness 1.5 की पावर 3.4। अब इसको आपको सॉल्व करना है सर, कैसे, 1.5 का पहले क्यूब करेंगे, फिर इसके बाद क्या करेंगे आप 1/4 करेंगे सर। कैसे करेंगे, 1/4 करेंगे। तो एक यहाँ पर दिमाग लगाया जा सकता था, नहीं कोई दिमाग नहीं लगाया जा सकता था, ये आपको सॉल्व करना पड़ेगा। ये अभी आपका SSC JE का वही बता दिया ना आपको, स्किप करने वाली टेक्निक पता होनी चाहिए कि किसको पिक करना है किसको स्किप करना है। पिक और स्किप बहुत ही साथ साथ रहने वाली चीज़ें हैं। और यहाँ से अगर आपने थोड़ी सी भी गलती किया, अब आप बताइए इसको करने अगर आप बैठ गए, let us suppose बैठ गए, कोई एक स्टूडेंट था बोला कि आयुष बोला कि नहीं यार मुझे करना है करना ना सर, मैं कैसे छोड़ दूं सर, इतना आसान क्वेश्चन था सर, मैं नहीं अब जी नहीं पाऊंगा अगर ये क्वेश्चन नहीं करूंगा तो। मैं बोला कर ले यार फिर, तो उसने करने के लिए बैठ गया। 1.5 point five into one point five into one point five, पंद्रह पंद्रह दो सौ पच्चीस आपका, ठीक ना, एंड 15 का फिर से आप करेंगे।
ये दो एक वन पॉइंट फाइव आपका कितना होगा, three point three point three seven five, three point three seven five. अब इसका क्या करना है, अब इसका पता क्या करना है, इसका वन बाई फोर निकालना है। अब इसका वन बाई फोर कैसे निकलेगा यार, ये तो बहुत बड़ा डाउट्स है। अब इसका एक ही ऑप्शन है कि इनका क्या करें आप, स्क्वायर करें, वही एक ऑप्शन है, उसका यही ऑप्शन है और कोई भी ऑप्शन नहीं है, ठीक है ना। बाकी इसको कर लीजिएगा कैलसी से, ये बता दीजिए आप। चलिए ये आपके इसको करके बताना है आपको। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। ग्रेड कंपेंसेशन बताना है आपको, calculate the grade compensation. I hope यहाँ पर मैं आपको टाइम दे सकता हूँ, यहाँ पर मैं आपको टाइम दे सकता हूँ, यहाँ पर मैं आपको टाइम दे सकता हूँ फिफ्टीन सेकेंड का। और मुझे पता था कि यहाँ लड़के गलती करेंगे, मुझे पता था कि यहाँ पर आप लोग ना गलती करेंगे। और अगर सेशन सही लग रहा, क्वेश्चन आंसर समझ में आ रहे हैं, तो मेरे दोस्त सेशन को लाइक करना मत भूलिएगा, क्योंकि आपका लाइक हमारे लिए मोटिवेशन का काम करता है और हमारा डेडिकेशन, इतनी मेहनत से पढ़ाना, ये आपके लिए मोटिवेशन का काम करता है। ओके, तो चलिए जल्दी से इसका आंसर टाइप करना है आपको, ठीक है ना। Gradient of a highway is one in twenty, radius of the curve is twenty meter. After grade compensation the grade to be provided should not be less than four percent. Calculate the grade compensation. यार केवल ये ग्रेड कंपेंसेशन पूछ रहा है, केवल ये ग्रेड कंपेंसेशन पूछ रहा है, तो ग्रेड ग्रेड कंपेंसेशन कितना होगा आपका, seventy five by R, seventy five by R, seventy five by R, radius कितना टू हंड्रेड मीटर, टू हंड्रेड मीटर, पच्चीस नहीं पचहत्तर, पच्चीस अट्ठे दो सौ, तीन बटे आठ, तीन बटे आठ को आप यहाँ पर क्या पॉइंट में गिवन है, ठीक है, आठ त्रिक चौबीस, आठ चौक बत्तीस, पॉइंट फोर के करीब आंसर आएगा, यहाँ फोर से कम ही आएगा, एक मिनट, आठ त्रिक चौबीस, थ्री पॉइंट एट, यहाँ पर आंसर आपका कितना आ जाएगा, इतना आ जाएगा। और कुछ बच्चे होंगे यहाँ पर क्या होगा, कुछ बच्चे होंगे जो यहाँ पर और एक्स्ट्रा करेंगे, वो सर कैसे करेंगे वो भी बता देता हूँ, वो भी कैसे करेंगे, thirty plus R by R, ठीक है ना, thirty plus R plus R by R, तो यहाँ थर्टी कितना हो जाएगा, आर कितना दो सौ तीस बाई टू हंड्रेड, are कितना टू हंड्रेड, तो आप करेंगे तो तेईस बटे बीस हो जाएगा, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, यहाँ पर आपका हो जाएगा, इसको हटाएंगे तो ये 1.15 आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है ना, ये 1.15 आ जाएगा, ये आपका 0.38 आ जाएगा। तो यहाँ से जो मिनिमम वैल्यू होगी वो आप ये ले लीजिए, और, और यहाँ से क्या करना था भाई, और सॉरी जो मैक्सिमम वैल्यू वो लीजिए, और यहाँ पर वन बाई ट्वेंटी, अरे ये सब करना ही नहीं यार, ये तो सब बहुत बार करवा चुका हूँ आपको, क्या ये तो बहुत बार आपको करवा चुका हूँ, अरे बात समझ गए ना। तो यहाँ पर आपसे क्या पूछा, केवल ग्रेड कंपेंसेशन पूछा था, और यहाँ से पी वन बाई ट्वेंटी लेके इसको माइनस करेंगे इनमें से, तो वो आंसर आपको नहीं चाहिए। यहाँ पर आपको ग्रेड कंपेंसेशन पूछा तो सीधे सीधे सेवेंटी फाइव बाई are लगा के आप आंसर फाइंड कर लेंगे, बाकी बातों में आपको नहीं जाना। ये वाला आंसर आप बता दीजिए। A road is so design that stop S S D is 92 metre, the I S D will be, I S D आपका कितना होगा ये आपको बताना है, I S D कितना होगा ये आपको बताना है। मुश्किल से दो सेकंड लगना चाहिए, चार नौ दो अट्ठारह, कितना आंसर आ जाना चाहिए ये, क्योंकि आप सबको मैं बता चुका हूँ क्या सर कि I S D intermediate sight distance equal to two S S D, कितने S S D, two S S D आपका होगा, कितने एस एस डी होगा, टू एस एस डी होगा। ओके, आपका ये पार्ट हो गया। चलिए अगला बता दीजिए, बहुत जल्दी जल्दी आंसर आपको बताना है। The length of the transition curve is proportional to V by R, V square by R, या वी क्यूब बाई are, या वी की पावर फोर बाई are. अभी कितने क्वेश्चन बाकी हैं, थोड़ा फास्ट करना पड़ेगा। The length of the transition curve, length of the transition curve के लिए क्या होगा, V cube by C R आपको पढ़ाया हूं मैं, क्या V cube by C R मैं आपको पढ़ाया हूं, ठीक ना। सी क्या होगा, seventy five by C plus V, velocity V, ये आपको सी बताया। C is the centrifugal ratio होता है जिसकी वैल्यू कितनी होती है, पॉइंट फाइव से पॉइंट एट लिया जाता है। याद रखिएगा ये आपसे एग्जाम में डायरेक्टली पूछ लिया जाता है, ट्रांजिशन कर्व के लिए होता है। ट्रांजिशन कर्व इसलिए प्रोवाइड करवाया जाता है क्योंकि आप सबको पता है कि एक्स्ट्रा वाइडनिंग सुपर एलिवेशन के लिए बेहतरीन तरीके से प्रोवाइड कराने के लिए और सडन जर्क ना लगे आपको, इस वजह से मतलब आपको कोई प्रॉब्लम भी नहीं होनी चाहिए ना भाई। ये आप, आप कहीं के राजा महाराजा हैं जो ऐसे होना चाहिए। The flyover segregated traffic with respect to, जो फ्लाईओवर है ना, जो आपका फ्लाईओवर है वो फ्लाईओवर सेग्रीगेट होता है, अलग होता है traffic with respect to speed के हिसाब से नहीं भाई, क्लास ऑफ व्हीकल के हिसाब से नहीं, डायरेक्शन के हिसाब से नहीं, फिर किसके हिसाब से, आपका ग्रेड के हिसाब से। किसके हिसाब से, ग्रेड के हिसाब से। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं। In which of the following studies desire line, यार डिजायर लाइन आपको बताया हूं, कहां से आए हो कहां को जाओगे, कहां से आए हो कहां से जाओ, कहां से आए हो कहां को जाओगे, डिजायर लाइन कैलकुलेशन।
Study. Design line in the both direction भी लिखना चाहिए, इन बोथ डायरेक्शन। सर ऐसा क्यों बोल रहे हैं आप? मैं इसलिए बोल रहा हूँ, अगर आप यहाँ से कानपुर जाएंगे तो लौटेंगे भी, तो आज नहीं लौटेंगे कल लौटेंगे, लेकिन लौटेंगे ज़रूर। मतलब क्या, अगर आप यहाँ से लखनऊ गए हैं तो लखनऊ से रिटर्न भी आपको आना ही होगा यार। अब ओ एस डी है क्या, ओरिजिन एंड डेस्टिनेशन स्टडी है क्या, ये ये चीज़ देख लीजिए, ये चीज़ आपको बता देता हूँ। ये दिल्ली है, ये दिल्ली है, ये आपका कानपुर है या इलाहाबाद है, ठीक ना। अब यहाँ से लेकिन ये पता है कि कानपुर से लोग ज़्यादा जाते हैं, ये बीच में कानपुर था, ये आपका यहाँ से कानपुर मिल गया और ये इलाहाबाद पे। तो आप बताइए यहाँ पर अगर हंड्रेड गाड़ियाँ जा रही थी, लेकिन यहाँ पर दो सौ गाड़ियाँ यहाँ भी मिल जा रही थी, तो यहाँ कितना हो गया, थ्री हंड्रेड गाड़ियाँ हो गई। तो अब जो रोड डिज़ाइन करेंगे यहाँ से नहीं करेंगे हम भाई, जहाँ से होगा वहीं पर हमने क्या कर लेना है, वहीं पर हमको बढ़ा देना, रो, रोड लेन बढ़ा देना, बाकी यहाँ पर ऐसे चलता रहेगा। तो इसी को क्या बोलते हैं, ओरिजिन एंड डेस्टिनेशन, कहाँ से आए हो कहाँ को जाओगे, ये वाली स्टडी। चलिए, तो अब हमारा पैसा भी बच गया, नहीं तो दिल्ली से बनवा के लेके जाना पड़ता। अगला क्या है, grade compensation on a horizontal करो on highway is not necessary when, कब नेसेसरी नहीं होगा। देखिए सिक्स परसेंट तो मैंने आपको कहीं लिखाया ही नहीं है, तो ऐसे ही ऑप्शन को तुरंत एलिमिनेट कर दिया जाता है। क्यों? क्योंकि आपके दिमाग में वो प्यार ना पनपने पाए भाई, भाई आपके दिमाग में वो प्यार ना ही पनपने पाए, तो क्या है, gradient is flatter than four percent, gradient is flatter than four percent और gradient is steeper than four percent. मैंने आपको स्टीपर वर्ड भी नहीं लिखवाया था, मैंने आपको फ्लैटर वर्ड लिखवाया था। You can check it my notes, आप मेरी नोट्स को चेक कर सकते हैं। Then their answer will be A part होगा। ये वाला भी क्वेश्चन करवाया गया है। If v is the speed of the vehicle, if v is the if v is the speed of the vehicle, r is the radius of curve, g is the acceleration due to gravity, w is the width of carriageway, the super elevation. यहाँ पर ऐसे ऑप्शन ही दिया है कि आपका मन ही भटक जाएगा यार। क्या ऐसे यहाँ पर ऑप्शन ही दिया गया है कि आपका मन ही कहेगा कि यार ऑप्शन तो यही सही है यार, डब्ल्यू वी स्क्वायर बटे जी आर, ठीक है ना, W V square by G R. याद रखिएगा, कभी कभी वो इस रिलेशन में पूछ लेता है वी और डब्ल्यू में क्या रिलेशन होगा, तो ये क्या हो जाएगा, वन बाई डब्ल्यू। ये क्या रिलेशन हो जाएगा, V is inversely proportional to root of the weight, root of the weight. ये भी एक बार पूछा जा चुका है। चलिए अगले क्वेश्चन मूव करता हूँ। अगले क्वेश्चन का आप इसका आंसर बता दीजिए। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, बस टोटली आपके माइंड पर डेवलप है। इसको मुश्किल से मुश्किल दो मिनट सॉरी पाँच सेकंड से ज़्यादा क्वेश्चन नहीं लेना चाहिए। आपके जो SSC JE में सौ क्वेश्चन होते हैं ना, आपको क्या लगता है, आपको क्या लगता है कि सौ क्वेश्चन में, हंड्रेड क्वेश्चन में, मैं बता दूं हंड्रेड क्वेश्चन में आपके ना, हंड्रेड क्वेश्चन में आपके पता है चालीस क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिनको ना आप विद इन सेकंडों में कर सकते हैं, दो से तीन सेकंड में। चालीस क्वेश्चन आप आराम से दस मिनट में कर सकते हैं, बाकी साठ क्वेश्चन आप आराम से पचास मिनट में कर सकते हैं।
फिर पूरे कहाँ करने हैं यार आपको, आपको तो वहाँ भी चालीस अगर पहले सही कर लिए तो बाद में चालीस में पैंतीस सही कर लिए तो बाद में आपके पच-, चालीस साठ बचे, साठ में तो आपको साठ में पचास से पैंतालीस करने हैं ना, पैंतालीस पचासी करने, तो आराम से पचास साठ मिनट में कर लेंगे। लेकिन कब, जब आप ये वाले क्वेश्चन को बहुत ईजिली तरीके से कर लेंगे। जैसे ये वाले क्वेश्चन में देखना है आपको, कुछ करना ही नहीं, आपको यहाँ ऑप्शन पकड़ना है, क्या व्हीकल पर आर लिखा हुआ है, यहाँ ट्वेंटी व्हीकल पर फाइव मिनट दिया गया, व्हीकल पर मिनट दिया गया है, इसको क्या करिए आप पर आर में चेंज कर लीजिए मिनट से, छह दूनी बारह, एक सौ बीस बटे पाँच, ये आपका मिनट किस में हो जाएगा, पर आर में हो जाएगा। ट्वेंटी फोर है क्या कहीं, ये वाला ऑप्शन सही हो गया, ये वाला ऑप्शन सही हो गया यहाँ पर। ऐसे करना है आपको, कुछ है ही नहीं क्वेश्चनों में, कुछ भी नहीं है, लेकिन जो पहली बार कर रहे हैं उनके लिए बहुत कुछ है, उनके लिए तीस मार्क। हाँ ये क्वेश्चन रॉकेट साइंस है सर, कैसे होगा? लेकिन देखिए मैं इसी वजह से जिनको आता है उनके लिए रिवीजन, और जिनका उनका टेस्ट हो रहा है, जिनको नहीं आता उनके लिए रिवीजन का काम कर रहा हूं मैं। चलिए ये क्वेश्चन बता दीजिए। The travel time per unit length, the travel time per unit length of the road is dash dash is proportional to the speed of, is proportional to the speed of, क्या था यहाँ, the travel time per unit length, the travel time per unit length is proportional to the speed, किसके स्पीड के बराबर होगा? तो आप सबको पता है वेलोसिटी, यार मतलब इतना बेसिक क्वेश्चन दिया ना, ds बटे dt, सबको पता है वेलोसिटी किसके है, डिस्प्लेसमेंट का dy by dx with respect to time, the travel time per unit length road is, ठीक ना। तो यहाँ पर क्या करना है आपको, यहाँ पर आपने क्या करना है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल, अगर मैं यहाँ पर dt कर दूं और ds बाई we कर दूं तो ये क्या हो गया, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हो गया कि नहीं? ये एक चीज़ ये बताइए, dt बराबर ds बाई we हो गया तो क्या इन्वर्सली प्रोपोर्शनल नहीं हो गया क्या यार? इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा, क्या होगा, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा। देखिए अगले क्वेश्चन मूव करते हैं। ये क्या है, the off tracking, off tracking of the vehicle having the wheel base length, L आपको दे दिया गया, एल आप यहीं देख लीजिए, and negotiating a curve path of the radius कितना है, इतना, तो L square by two R होता है। ऑफ ट्रैकिंग के लिए L square by two R, L कितना है थर्टी सिक्स हो जाएगा, two R upon fifty, hundred हो, थ्री पॉइंट सिक्स दिया गया कहीं, ये दिया गया। कुछ भी नहीं सोचना यार, और आप देखिएगा आपके एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन आएंगे ही आएंगे। ठीक है सर, अगले क्वेश्चन मूव कर लेते हैं ना फिर हम। इसके अगला क्वेश्चन, अगर ये two point five, two point five and five का भी बता दीजिएगा, एंड फाइव एम दोनों का बता दीजिएगा मुझे कौन कौन सा आंसर सही होगा। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। यहाँ चार के चारों ऑप्शन सही है। फर्स्ट टाइम मुझे ऐसा लगा है कि यहाँ पर सभी के सभी ऑप्शन सही है। क्या समझ में आई बात? यहाँ पर पहली बार ऐसे लगता है कि चार के चारों ऑप्शन आपके सही है, कोई ऐसा ऑप्शन नहीं जो आपसे ना सही हो।
The unit standard load in KG per centimetre square for standard penetration of the 2.5 mm और 5 mm पेनिट्रेशन। इनके चारों को ऑप्शन बताने, हाँ ऑप्शन नहीं बताने, चारों चारों ऑप्शन आपको सेटिस्फाई कराने कि क्वेश्चन में क्या चेंज कर दूं तो ये ऑप्शन हो जाए, इसके क्वेश्चन में क्या चेंज कर दूं तो ये ऑप्शन हो जाए। ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर 2.5 mm पेनिट्रेशन के लिए मैं लिख देता हूँ 2.5 mm और 5 mm दोनों mm के पेनिट्रेशन के लिए। 2.5 mm पेनिट्रेशन के लिए पता है लोड कितना लगेगा, तेरह सत्तर लगेगा, और 5 mm के लिए कितना लगेगा, बीस पचपन लगेगा। ये किसकी बात हो गई, लोड की बात हो गई। ये किसकी बात हो गई, ये लोड की बात हो गई। और, और अगर प्रेशर की बात किया जाएगा, प्रेशर की बात किया जाएगा ना, सत्तर एक सौ पाँच लिखा है क्या, हाँ, तो ये प्रेशर की बात किया जाएगा तो सेवेंटी और एक सौ पाँच, सेवेंटी और एक सौ पाँच। तो यहाँ किसके लिए पूछा, टू पॉइंट फाइव के लिए पूछा है, तो आप ये दोनों को रिमूव कर दीजिए, सेवेंटी आ गया। यूनिट देख लीजिए KG per centimetre square, KG per centimetre square. ये वैल्यू यहाँ से यहाँ तक कैसे पाई गई, आपका एरिया पता है, पिस्टन का डाया पता है, फिफ्टी एम एम होता है, वहां से आपका आंसर आ जाएगा। ये करवा चुका गया है। अगला क्वेश्चन बता दो। हाँ, desirable thickness of the bitumen mix proportion to the subjected to Marshall stability testing. Marshall stability testing के लिए क्या होगा, मार्शल, पहले मार्शल स्टेबिलिटी टेस्टिंग में आपका फ्लो वाला डायग्राम पूछता है, आपको सबको पता होगा फ्लो वाला इस तरह बनता है, तो ऐसे दो तीन करो बनते हैं, तो यहाँ पर सिक्सटी थ्री पॉइंट फाइव होगा। और ये यूपी ट्रिपल एस सी JE में आ चुका है और ये एसएससी में भी पूछा जा चुका है, SSC JE में भी पूछा जा चुका है। तो ये दे में भी chances next time in your exam, ठीक है ना। ये मार्शल मिक्स में क्या फाइंड करता है, स्टेबिलिटी वैल्यू फाइंड करता है, और ये भी बताता है कितना मिनिमम आप में बिटुमन होना चाहिए, बिटुमन की कितनी मिनिमम परसेंटेज होनी चाहिए, ये आपको कौन बताता है, मार्शल स्टेबिलिटी टेस्ट आपको बताता है। चलिए गुरु नेक्स्ट पे चलते हैं। बस यही मार्शल स्टेबिलिटी, यही आपका बिटुमन कंक्रीट सरफेस स्टेबिलिटी पूछ रहा है, स्टेबिलिटी वैल्यू 900 केजी, इसमें क्या सोचना, मिनिमम कितना होगा, 340 होगा, याद रखिएगा 900 होगा। चलिए ये आंसर बता दीजिए कि, चलिए इसका आंसर देखते हैं क्या होगा। The highway is to be designed for carrying heavy and very heavy load. देखिए बहुत हैवी यार लोड कर लोगे तो 40 ले लो, अब 50 तो नहीं ले लीजिएगा यार, मतलब जहां पर बम बारूद बनाए जाते हैं वहां पर तो हम 40 लेते हैं, और यहाँ 50 कैसे ले लें आप बताइए, अधिक करते हो यार पांडे जी। ये बता दीजिए क्या होगा आंसर। सीबीआर की वैल्यू पूछ रहा है। Which of the following not the limitation of the California bearing ratio used for designing flexible pavement, क्या है, not the limitation of the, it is the empirical test, बिल्कुल सही बात है, मैं बताया भी था कि आपको इसी तरह के क्वेश्चन मिलेंगे, बिल्कुल सही बात है। Specified soaking period of the four day may not be sufficient some soils, बिल्कुल सही बात है, ज़्यादा पानी नहीं सोखना चाहिए।
सोखना मतलब क्या, सोकिंग मतलब सोखना, पानी को एब्जॉर्ब करना, हिंदी में देखा जाए। Test can not stress on subgrade, बिल्कुल सही, easy and simplicity, D part आपका होगा। क्या होगा, डी पार्ट होगा। ऐसे क्वेश्चन में सोचना ही नहीं है। In the rigid pavement contraction joint, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। यहाँ अगर मैं एक थोड़ा सा और चेंज कर दूं टेन मीटर, अब आंसर क्या होगा, अब आंसर क्या होगा या कितने आंसर सही होंगे, अब आंसर क्या होगा या तो कितने आंसर आपके सही होंगे, ये भी आपको ध्यान देना है। अब मैं बता दूं आपको, जॉइंट आपके expansion joint, contraction joint, contraction joint are further classify in the two type. पहला क्या है, when bar are not provide, bar या reinforcement not provide, not provide, and यहाँ पर क्या कर रहे हो, प्रोवाइड कर रहे हो। जब नॉट प्रोवाइड होगा तो स्लैब की लेंथ कितनी होगी, 4.5 मीटर, कितना, 4.5 मीटर। और जब नहीं प्रोवाइड करवाओगे तो कितना होगा, 10 metre, then your answer will be 10 metre. तो यहाँ पर तो कुछ ऐसा पूछा ही नहीं है कि प्रोवाइडेड आर नॉट प्रोवाइडेड, कुछ ऐसा है ही नहीं है। तो यहाँ पर अगर आपको ऑप्शन ये मिल रहा तो टिक कर दीजिए, ये मिलता तो ये भी टिक कर देते, समझ गए ना। अगर ये मिलता तो ये भी आपने टिक कर देना था। तो ऐसे क्वेश्चन जानने के लिए आप पेड बैच में आ सकते हैं, ये सारा कुछ वहाँ बहुत ही डीपली से पढ़ाया गया है। चलिए अगला में bottom most layer of the pavement, बहुत ही प्यारा, लेकिन ये तो छोड़ दीजिए, तो सबको पता होगा, लेकिन घुमाएगा कैसे, the top of the ground on which of the foundation of the road rest, road rest, यहां से जहां रोड रेस्ट कर रही है क्या होगा, सब ग्रेड होगा। सब बेस कोर्स को क्या बोलते हो भाई, सब बेस कोर्स को ड्रेनेज लेयर बोला जाता है। क्या बोला जाता है, सब बेस, सब बेस लेयर को क्या बोला जाता है, ड्रेनेज लेयर बोला जाता है, ठीक ना। वेयरिंग कोर्स क्या होता है आपका, ये आपका टॉप लेयर वाला होता है। क्या होता है, टॉप, ये आपका टॉप लेयर वाला होता है, ठीक। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, इसका आंसर बता दीजिए। Calculate the design rate of the super elevation three degree of the horizontal curve for the narrow gauge track के लिए, if designing velocity of the velocity आपको गिवन है, तो यहाँ कुछ करना नहीं, पहले आपको रेडियस निकालना होगा, कितना, सत्रह उन्नीस बटे डी पार्ट, कितना थ्री डिग्री से निकाल लीजिएगा जितना आ जाए, एंड इक्वल टू क्या हो जाएगा, वी स्क्वायर, ये वाला फार्मूला लगा दीजिएगा। कौन सा फार्मूला लगा देंगे, V square by one six seven R के। कौन सा फार्मूला लगाएंगे, E equal to V square by one six R का, पर आंसर फाइंड कर लीजिएगा। ओके, ये फार्मूला लगा के आंसर आपको फाइंड कर लेना। अगला बता दीजिए, to avoid lateral skidding, lateral skidding and overturning. देखिए ये आपकी गाड़ी थी, ये गाड़ी थी, ये गाड़ी आपकी ऐसे जा रही थी और यहाँ घुमा रहे थे। जब ये गाड़ी आपकी यहाँ घुमा रहे थे तो ऐसा ना हो जाए कि गाड़ी इधर स्किड कर जाए, जैसे घुमा रहे थे कि स्किड कर जाए।
एक ये कंडीशन हो गई ओवर टर्निंग। अब यहीं पर आप अपनी गाड़ी लेकर जा रहे थे, मैं अपनी गाड़ी लेकर जा रहा था और जैसे मैंने घुमाया गाड़ी मेरी पलट गई, जैसे मैंने गाड़ी घुमाया गाड़ी मेरी पलट गई। और अगर आपको सेशन पसंद आ रहा हो तो एक बार लाइक जरूर करिएगा यार सेशन को। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, बोथ हो जाएगा बी बाई टू एच और F, B by two H और एफ। एफ की जगह कहीं कहीं आपको म्यू भी देखने को मिल जाएगा, समझ गए ना, एफ की जगह आपको म्यू भी देखने को मिल जाएगा, याद रखिएगा। बी बाई टू एच को क्या बोलते हो, लेटरल स्टेबिलिटी बोलते हो, लेटरल स्टेबिलिटी बोलते हो, ठीक ना। बात समझ में आ गई आपको, तो ये चीज़ें याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ये क्या है, what will be the current deficiency. मतलब ये क्वेश्चन को मैं क्या ही बताऊं भाई, ये कम से कम टेन मार्क्स या फिफ्टीन मार्क्स से कम नहीं आना चाहिए वाला क्वेश्चन। ये फिफ्टीन मार्क्स का क्वेश्चन है। Okay, what will be the current deficiency if the maximum safe speed कितना ऑन ए फाइव डिग्री करो, broad gauge track one ten kilometre per hour and speed इतना। भाई ये पता है क्या है, ये टेन मार्क्स का क्वेश्चन है, फिफ्टीन मार्क्स का क्वेश्चन है आपके SSC JE में। ये पता नहीं प्री में कैसे पूछ लिया, मुझे पता हो प्री, प्री में क्यों पूछा था, पता क्यों पूछा था, उसको पता है लड़का थोड़ा बहुत कोशिश करेगा, दो चार पाँच मिनट बर्बाद करेगा। और जो भी समझदार लड़का होगा ना, वो पता है मैक्सिमम कैंट डिफिशेंसी जो होगा ना वो टेन एम एम होता है। कितने, टेन होता है, बस कुछ करना नहीं था इस पर। ये एजम्पशन है, सबके लिए अलग अलग है। कैंट डिफिशेंसी का टेन ही एक आता है जो एग्जाम में आप याद कर लीजिएगा। चलिए we go for next question. Ordinary rail are made of, जो आपका ऑर्डिनरी रेल है ना वो किससे बनाया जाता है? आपका जो ऑर्डिनरी रेल है वो किससे बनाया जाता है? हाई कार्बन स्टील से। किससे? High carbon steel. Wrought iron तो प्योरेस्ट फॉर्म होता है, इसे बनाया नहीं जा सकता। माइल्ड स्टील कास्ट आयरन से कभी यूज किया नहीं जा सकता। चलिए अगले क्वेश्चन में मूव करते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कहलाता है? As per specification designed by railway board for trunk route on broad gauge, design speed for the new track and maximum speed of the permissible limit. इसका आंसर आप बताइए। देखिए 160 किलोमीटर, कितना? 160 किलोमीटर, कितना? 160 किलोमीटर आपका सही होगा। ये बता दीजिए कि आज का लास्ट क्वेश्चन होगा। What is the ratio of the weight of the rail, weight of the rail in the ton and the locomotive, मतलब इसका फार्मूला लिख देता हूँ, weight of rail in ton upon weight of locomotive axle, ये भी कितने में? टन में।
One by five ten, one by five ten, one by five ten कहाँ था, ये था। तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा मेरे दोस्त सेशन कैसे लगा। कमेंट बॉक्स में ज़रूर आप बताइएगा कि आपको सेशन कैसे लगा। आज कुछ प्रॉब्लम की वजह से ऐसे हुआ था, बाकी कल से तो आपका फिर से वैसे सेशन चलेगा। और जो भी नए बच्चे हैं ना, अगर जुड़ना चाहते हैं तो कैसे जुड़ेंगे मैं बता देता हूं आपको कैसे जुड़ेंगे। देखिए यहाँ पर क्या है आपको, यहाँ पर सबसे पहले आप कहाँ जाएंगे, गूगल के पास जाएंगे, वहाँ से अड्डा 24/7 गूगल के पास इसलिए जाना क्योंकि गूगल हमारा इस समय पर पार्टनर है, पता ना, गूगल हमारा क्या इस समय पर पार्टनर है। और इसके बाद क्या होगा, India first job preparation offer में, और यहाँ पर क्या करना है आपको, पहले आल कोर्सेज में, आल कोर्सेज, जैसे आल कोर्सेज में गेट और इंजीनियरिंग में देखेंगे, गेट और इंजीनियरिंग में महापैक, और यहाँ पर देखिए आप कोई भी महापैक लीजिए, कोई भी सिविल इंजीनियरिंग का अगर आप कोर्स परचेज कर रहे हैं, अगर सिविल इंजीनियरिंग का कोर्स परचेज कर रहे हैं ना, तो वाया ऑफर में जाएंगे, उतने का कोर्स लेना नहीं आपको, मैं बता देता हूँ। यहाँ पर आपको, यहाँ पर आपको एक कोड बता दे रहा हूँ वाई फाइव सेवन नाइन, और इसको क्या कर दीजिएगा, तुरंत अप्लाई कर दीजिएगा, और आपको मैक्सिमम से मैक्सिमम क्या मिल जाएगा, आपको मैक्सिमम से मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। क्या है, आपको मैक्सिमम से मैक्सिमम क्या मिल जाएगा, डिस्काउंट मिल जाएगा। तो जितनी जल्दी से जल्दी हो सके मेरे दोस्त, आप ना हमसे कनेक्ट हो जाइए और अपने पढ़ाई को एकदम मजबूत बनाइए यार। मिलते हैं, आप अपना ध्यान रखिएगा, ओके। और सेशन अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। कल हम इन्वायरमेंट के साथ मिलते हैं, तब तक अपना ध्यान।